मैं गुजरात पर वापस आती हूं क्योंकि आप गुजरात specific interview आपने कहा कि आप और किसी चीज़ पर बात नहीं करना चाहते हैं, सिर्फ गुजरात पर बात करना चाहते हैं, आप मुझे बताइए कि अब आप 20 साल अगर आपको reverse पर देखना पड़े, तो क्या मुदी जी कर स सकते थे, जो उन्होंने नहीं कियाई? ऐसा है, सब कुछ किया है, मैं तो बहुत नदिक से देख रहा था, इतने डीटेल में सायद ही किसी मुख्यमंत्री ने काम किया था, एक थाने की स्ट्रेंथ 100 पुलिस की होती है, 1500 पुलिस की होती है, एडिस्नल फोर्स लोलो तो 400 लोगु का जमगट है, क्या कर सकते हैं? इसको कंट्रोल करते करते समय लगता है. टियर गैस, लाटी चार्ज, ये सब सबुआ है, फाइरिंग हुआ है, 900 लोग फाइरिंग में मारे गए. तीसरे दिन? नहीं, दूसरे दिन भी हुआ है, पहले दिन तो सवाल ही नहीं देख पहला थी. दूसरे दिन भी फाइरिंग हुआ है, तीसरे दिन भी हुआ है. परन्तु सरकार को भी व्यवस्थाहे करने में और जो स्केल बन गया, वो स्केल को पहुचने में थूड़ा समय लगता है. और मैं आपको बताना चाहता हूं, मुझे पूरा मालू है, इस और घिल गील साब भी हमारे आए थे हमारी मदद में. मूदी जी सरकार की मदद में. गील साब भी आये थे. गील साब के साथ मैं यह बी डिनिर करा है. उणों का इससे जधा परॉंट एक्शन मेरे जीवन में, मैं नहीं नहीं दिए और उन्होंे पंजाब एक्शन देखा हुआ था रहां कि इससे ज्यादा निट्रल और प्रॉम्ट दो सब्द प्रॉम्ट थे निट्रल और प्रॉम्ट एक्षन मैंने मेरे जी उने पुलिस की किरियर में नहीं देखा है फिर भी आरोप लगाए घिल पर ही लगा दिया आरोप अब जो प्रेटिशनर्स हैं वो कह रहे हैं उन् the audience यकी जुजर्जमाइं तो को सैसं पॉर्ट म Henri आया इसके खिलाब आपने कई कर ज्यादा कड़ा करिए इसके खिलाब आपने सुप्रिम कॉर्ट में अपिल करी सुप्रिम करने इस से भी कड़ा ही से करा पिर भी आप सिवकार नहीं करते हो तो क्या कर सकते हैं और दूसरा डेट जिसने जिसने ली है इसका रेकोर्ड न्याई की अदालतों में पड़ा हुआ है देख लेना चाहिए जिसको भी इंट्रेस्ट है उसने हर बार एंजियों ने डेट ली है कंश्चु को पेंडिंग राखना क्योंकि मोदी जी पर आरोप लगतारा कर तो जस्टिस वह नहीं चाहते थे वह पलिटिकल वेंडेटा चाहते थे क्या यह कहरे हैं अब कि गेन चाहते थे, मैं जाक्या जी की बात नहीं कर रहा है, जो एंजियो साथ में लगे थे, जो पॉलिटिकल पाटियां एंजियो को फंडिंग कर रही थी, और जो मीडिया की ग्रूप एंजियो को प्रसीद्धी दे रहे थे, वो लोग. सर, मुझे बताईए कि 2002 के बाद और इस नियाएक प्रक्रिया के बाद, क्या लेसंस हैं, क्योंकि मन्थन तो होता है आपकी पार्टी में, और गर्वर्मेंट में भी, सरकार में भी, तो क्या लेसंस आप सीख चुके हैं, इससे क्या, कि ऐसे अब कभ ना हो, कभी ना हो? देर सारे सुझाओ आए हैं, वो सारे सुझाओ, मैं ही गुरु मंतरी था, मोदी जी ही मुखे मंतरी थे, गुजरात पुलिश ने अपनी कारेपद्धियती के अंदर इंकॉर्पोरेट कर दिये गए हैं, ट्रेनिंग मॉडिल भी बढ़ले गए हैं, सुचना प्राप्त करने गुजरात में एक भी दंगा नहीं हुआ है. स्टेट की बात हो जाते हैं? स्टेट के बटालियन लगे हुए हैं, तो कहीं और से नहीं लाना है, वनो बिहार है, तो SSB हमारी तुरंट गंटों में पहुंच सकते हैं. मोटिवेट जैसे ममता जी कहती हैं, कि जो सेंट्रल फोर्स हैं, वो पॉलिटिकल आदेश पर काम करती हैं. मितावेट ममता जी को ना आप समझा सकते हो, ना मैं समझा सकता हूँ. छोड़िये, इसके आदार पर अडिमिस्ट्रेशन कैसे पर होगा? पॉलिटिकल बाते करने के लिए हरे को इस देश में स्वतंतरता है. जी, आपका कोई, आज जब ये रूलिंग आई है, तो आप एक बार और पूछूंगी मैं कि आपको कैसे महसूस हो रहा है आज के लिए? जी, बहुत अच्छा मैसूस होता है, मोदी जी को बहुत सारे बदनामी जहलते हुए मैंने देखा है, मोदी जी पर ये बहुत सारे जूट और जूटे आरोप मड़ते हुए, नेलजता से मड़ते हुए मैंने देखा है, इसके बावजूद भी संभेधानिक प्रक्रिया है कानूनी प्रक्रिय इसके उपर कुछ नहीं करना है यह बोल्ड स्टेंड लेते हुए मैंने दिखा है और 18 साल तहरीय रखते हुए दिखा है और 18 साल के बाद आज वीजाई होते हुए भी मैंने दिखा है मुझे तो बड़ा संतोस है कि सार्वजनिक जीवन में धरेंद्र सुप्रीम कोर्ट में अब्जर्वेशन ये भी था कि उस वक्त की सरकार ने दंगा रोकनी का प्रयास नहीं किया और ये भी कि कुछ विटनेस जो हैं वो ऐसी जवाब दे रहे थे जैसे की डिक्टेशन दे रहे होने दोनों चीज़ें अब्जर्व किया गया देखे उस वक सुप्रीम कोर्ट ने किया है राज्य सरकार ने दंगा रोकने के लिए भर्सक कोसिस की राज्य सरकार ने उचीत समय पर उचीत कारेवाही करकर कम नुकसान में दंगों को समाप्त किया और राज्य सरकार ने सुप्रीम कोड द्वारा दी गई विटनेस प्रोटेक्शन की स् पूरा फुल स्टोप कौमा में पुरा किया है तो यसी जिए कहा जाएगा कि सुप्रीम कोड को भी इंफ्लुएंस किया है सवाल ही नहीं इस प्रेम कोड को इंफ्लुएंस करने का आप आरोप लगाने के लिए तो कोई भी कुछ भी लगा सकता है परन्तु आप जजमेंट ऐसा नहीं है इतने सालों से लड़ा जाने वाला केस सुप्रीम कोट में साथ साल तक केस चला है और हर बार पुरे-पुरे दिन सुनवाई या हुई है यह तीनों बातों को सुप्रीम कोट ने सपर्ष्ट किया है कि राज्य सरकार ने भर्षक कोशिस की उचीत समय पर उचीत नहीं लेकर इसको कम नुक्सान में दंगो को समाब्त करा और जो विट्नेस प्रोटेक्शन स्कीम राज्य सरकार ने सुप्रीम कोट के सामने रखी थी सुप्रीम कोट ने थोड़े बहुत एमेंड्मेंट करकर एपरू करी थी इसको फुल-श्टॉप कौमा में स्पिरिट क के साथ लागू किया है और मोधी जी के लिए भी कहा कि मोधी जी ने बार बार दंगा रुखने के लिए मिटिंगे भी करी अपीले भी करी सारवजनिक अपीले भी करी और स्थान पर भी गए इस सभी चीजों का आज सुप्रीम कोट ने नौट किया है तो मैं मानता हूं कि एक एक भी आरोप जो NGO ने लगा था वो ठीका नहीं है, मोदी जी बिल्कुल कोई आरोप के बगर पूरी बात से अज सुप्रीम कोट के जद्मेंट से बाहरा रहे हैं, बड़ा सत्य का विजय हुआ है. मीडिया और NGO इन दोनों के उपर सुप्रीम कोट ने भी कहा है, एक बार अगर आप कहें कि आप, what do you think should be the role और क्या रोल मीडिया ने नेगेटिव, पॉजिटिव, पॉजिटिव ने नेगेटिव, पॉजिटिव क्या किया? इन रिकूट है, सिर्फ मीडिया और NGO नहीं है, पॉलिटिकल पाइटिया भी जो NGO को नर्स करती है, वो भी है, आप इसको मत छोड़िये. तो आप, what do you think, कि क्या इससे कोई learning lessons मिलेंगे? मैं तो मानता हूँ यह दिखकर सबने आत्मचिंतन करना चाहिए.